जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज का वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि दैनिक जागरण को किस तरह से हम BPSC के लिए पढ़ें। आप में कई सारे लोगों ने मुझसे इंस्टाग्राम पे पूछा था कि किस तरह से दैनिक जागरण को पढ़ना चाहिए BPSC के लिए, तो इसलिए मैं एक सेपरेट वीडियो आज बना रहा हूँ इस टॉपिक पे कि किस तरह से दैनिक जागरण को हम BPSC को फोकस करते हुए पढ़ सकते हैं। तो आप लोग दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को पढ़ना बंद मत कीजिए, दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को पढ़िए। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण से आप जो इंटरनेशनल रिलेशन का न्यूज़ है उसको कवर कर सकते हैं, पॉलिटी का न्यूज़ है उसको कवर कर सकते हैं, इकोनॉमिक्स का न्यूज़ है उसको कवर कर सकते हैं, साइंस एंड टेक का अगर कोई न्यूज़ है तो उसको कवर कर सकते हैं। तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को पढ़िए। लेकिन दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को पढ़ने के साथ साथ बिहार एडिशन से आपको क्या पढ़ना चाहिए वो डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में कि किस तरह से दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण जो प्रत्येक दिन मैं पीडीएफ डाल देता हूँ टेलीग्राम पे, उसको पढ़ सकते हैं आप लोग। और अगर आप मान लेते हैं आप पटना में रहते हैं तो आपको दैनिक जागरण का पटना संस्करण मिलेगा। आज हम लोग एनालिसिस भी दैनिक जागरण के पटना संस्करण का कर रहे हैं, तो दैनिक जागरण के पटना संस्करण से हम क्या पढ़ें इस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण में ऐड नहीं आता, लेकिन दैनिक जागरण का लोकल एडिशन जो होता है पटना एडिशन में काफ़ी ऐड आता है। लेकिन जब भी कोई ऐड, ये जो ऐड है मान लीजिए ये प्राइवेट कंपनी का ऐड है, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जब भी कोई ऐड बिहार सरकार का ऐप हो, ऐड हो, जैसे कल जो एक ऐड आया था वो बिहार गवर्नमेंट का ऐड था, तो बिहार गवर्नमेंट का अगर किसी योजना से संबंधित कोई ऐड आया है तो उसको देख लीजिएगा, वो इम्पॉर्टेंट हो सकता है। अब यहाँ पे जो ये न्यूज़ है, 3000 स्कूलों के लिए 39 करोड़ जारी, तो इस तरह से न्यूज़ से बेसिकली आपको ये कलेक्ट करना होगा, डाटा कलेक्ट करना होगा, और ये डाटा कहीं ना कहीं आपको खुद कलेक्ट करना होगा। ये नॉर्मली किसी मैगजीन वगैरह में इस तरह का डाटा नहीं मिलता। एजुकेशन से रिलेटेड जो भी बिहार सरकार कर रही है, जो भी एजुकेशन को लेकर के बिहार सरकार के स्टेप उठाया, तो उसको कहीं एक जगह पर्टिकुलरली आप लोग एक कॉपी बना करके एजुकेशन से रिलेटेड जो काम किया उसको एक जगह लिख लीजिए। बिहार सरकार ने महिला सशक्तिकरण के लिए जो काम किया उसको एक जगह लिख लीजिए, हेल्थ के लिए जो काम किया उसको एक जगह लिख लीजिए, कृषि के लिए जो काम किया उसको एक जगह लिख लीजिए। तो इस तरह से एजुकेशन के लिए जो काम किया उसको एक जगह लिख सकते हैं, और उसी में कहीं ना कहीं ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए बिहार सरकार ने एजुकेशन के लिए जो काम किया है, जैसे मैं एक एग्जांपल आपको देता हूँ कि क्या आपको लिखना चाहिए। कोरोना के समय में बिहार सरकार ने एक ऐप लॉन्च किया था। इस ऐप का नाम था E lots app, E L O T S, E lots app. इसका पूरा फुल फॉर्म है e library of teachers and student. तो कोरोना के समय में बिहार सरकार के द्वारा ये ऐप लॉन्च किया गया। साथ ही साथ कुछ दिन पहले हमारे बिहार के जो शिक्षा मंत्री हैं विजय कुमार चौधरी जी, इनके द्वारा ई संबंधन पोर्टल की शुरुआत किया गया था।
तो इस तरह से जो भी एजुकेशन से रिलेटेड घटनाएं आपको दिखती हैं, इंपॉर्टेंट दिखती है, उसको एक जगह पर्टिकुलरली नोट कर लीजिए। बेसिकली ये है कि डाटा कलेक्शन का काम आपको खुद से करना होगा और बिहार के पेपर को पढ़ के करना होगा। बिहार का डाटा कलेक्शन नॉर्मली आपके पास किसी मैगजीन वगैरह में बहुत कम आपको मिलेगा, इसलिए ये काम आपको खुद करना होगा। अब जो ये जो न्यूज़ है, सेकेंड न्यूज़ है कि रोड सेक्टर में इस वर्ष बड़े निवेश की संभावना। अब यहाँ पे इम्पॉर्टेंट क्या है? इम्पॉर्टेंट ये है कि जो पथ निर्माण मंत्री हैं नितिन नवीन, इन्होंने एक राष्ट्रीय राजपथ का उद्घाटन किया है, वो अधिक इम्पॉर्टेंट नहीं है। अधिक इम्पॉर्टेंट क्या है, और छियासठवीं BPSC मेंस में ये क्वेश्चन पूछा गया है, अधिक इम्पॉर्टेंट यहाँ पर ये पार्ट, ये पार्ट क्या है कि मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना की शुरुआत हो चुकी है जो 2020 से लेकर के 25 तक होगी। अब मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना में सात टारगेट, सात लक्ष्य, उस सातों लक्ष्य के बारे में जब भी पेपर में आता है या कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सातों लक्ष्य में होता है तो उसको आप लोग नोट कर लीजिए। मसलन ये जो न्यूज़ संबंधित है ये सात लक्ष्य का एक पार्ट है, वो है सुलभ संपर्कता योजना। और सातों लक्ष्य के बारे में आप लोग लिख लीजिएगा कहीं, छियासठवीं BPSC मेंस में क्वेश्चन पूछा है, आगे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो सातों जो सात निश्चय है उसका एक पार्ट है सुलभ संपर्कता योजना, यानी एक जगह से दूसरे जगह कैसे संपर्क आसानी से बनाया जा सके, यानी इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह से इम्प्रूव किया जा सके, बेसिकली यही पार्ट है सुलभ संपर्कता योजना का। और उसी से कहीं ना कहीं ये चीज़ें जुड़ा हुआ है, ये न्यूज़ जो है जुड़ा हुआ है बेसिकली सुलभ संपर्कता से जुड़ा हुआ है कि किस तरह से रोड कनेक्टिविटी स्ट्रांग हो। और उसी संबंध में आप देख रहे होंगे कि बिहार के पथ निर्माण मंत्री के द्वारा रोड का उद्घाटन किया गया। तो बेसिकली जो सात निश्चय है, सातों का अलग-अलग पार्ट आप लिख लीजिएगा और उससे संबंधित जो भी चर्चा पेपर में होगी उसको एक जगह नोट करते जाइएगा, उसी पॉइंट में नोट करते जाइएगा। राज्य के सभी जिलों में बनाए जाएंगे पर्यटन केंद्र। तो बिहार में पर्यटन की अपार संभावना है, तो बिहार के पर्यटन में अपार संभावनाएं का दोहन करने के लिए किस तरह से पर्यटन को इम्प्रूव किया जा सकता है, एक तो नोट इसके बारे में भी आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि पर्यटन को लेकर के कई सारे काम बिहार में हो सकते हैं। और इसमें एक सजेशन भी आप तैयार रखिएगा, हो सकता है Interview में क्वेश्चन पूछ दें या मेंस में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पर्यटन जो है वो टर्सरी सेक्टर से जुड़ा हुआ, अर्थव्यवस्था के तीसरे क्षेत्र से जुड़ा हुआ, और पर्यटन बिहार में पर्यटन के अपार संभावनाएं हैं, क्योंकि कई सारे रीजन हैं। एक तो यह है कि बुद्ध के जन, बुद्ध का जो ज्ञान प्राप्ति हुआ बिहार में ही हुआ है, महावीर का जन्म भी बिहार में ही हुआ, माँ सीता की धरती बिहार रही है, चाणक्य की धरती बिहार रही है, मौर्य का धरती बिहार रहा है। तो बिहार पर्यटन को डेवलप करने का कई सारा काम किया जा सकता है, अभी तक किया नहीं गया अपेक्षित रूप से। तो इसी बारे में ये न्यूज़ है और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और इस पॉइंट को पक्का आप लोग लिख लीजिएगा कहीं भी कि सभी जिलों में बनाए जाएंगे पर्यटन केंद्र। जब भी आपको मेंस में एक पार्ट लिखना होगा कि पर्यटन के इम्प्रूवमेंट के लिए सरकार क्या कर रही है, या पर्यटन छोड़िए, अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाए कि बिहार के डेवलपमेंट के लिए क्या-क्या काम बिहार सरकार कर रही है, तो उसमें एक पॉइंट इसको भी कोट कीजिएगा कि सभी जिलों में पर्यटन केंद्र बिहार सरकार के द्वारा बनाए जा रहे हैं। ये बिहार डेवलपमेंट का भी पार्ट है, ये बिहार के टर्सरी सेक्टर का भी पार्ट है और पर्यटन का भी पार्ट है। तो कहीं भी इसको कोट कर सकते हैं बिहार के डेवलपमेंट में। इसी तरह से डेढ़ लाख युवाओं को रोजगार परक प्रशिक्षण दिया जाएगा। तो ये न्यूज़ भी कहीं ना कहीं इसी का पॉइंट का पार्ट है, ये न्यूज़ भी इम्पोर्टेंट है। अगेन, रोजगार को लेकर के बिहार सरकार क्या-क्या काम कर रही है इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए और इस पे भी कहीं ना कहीं न्यूज़ आते रहता है, उसको भी आप लोग देख लीजिएगा कि रोजगार के संबंधित बिहार में क्या-क्या किया जा रहा है। ये जो न्यूज़ है ये पॉलिटिकल न्यूज़ है, लेकिन इम्पॉर्टेंट है। इम्पॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि बिहार विधान परिषद का चुनाव होने वाला है। यूपीएससी का पेपर मैंने एनालिसिस किया था, यूपीएससी का पेपर आप देखिएगा, वहाँ पे भी मेंस में क्वेश्चन पूछा हुआ बिहार विधान, सॉरी विधान परिषद पे। यूपीएससी में क्वेश्चन क्यों पूछा हुआ था, उसका रीजन था कि वेस्ट बंगाल में जो है विधान परिषद के गठन की चर्चा चल रही है, या वेस्ट बंगाल विधानसभा के द्वारा विधान परिषद के गठन की मंजूरी दिया गया है, और ये प्रावधान है आर्टिकल 169 में। तो बिहार विधान परिषद का चुनाव होने वाला है। बिहार उन चुनिंदा राज्यों में है जिसके पास अपना विधान परिषद है, तो इसलिए बिहार विधान परिषद के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि बिहार विधान परिषद की स्थापना कब हुई है, बिहार विधान परिषद में सीटों की संख्या कितनी है, बिहार विधान परिषद का इम्पोर्टेंस क्या है, बिहार विधान परिषद का महत्व क्या है। और ये ट्रेडिशनल पार्ट है, ये ट्रेडिशनल पार्ट है, इसको आपको कहीं भी आपको मिल जाएगा ये। अब शराबबंदी को लेकर के चर्चा हो रही है, तो शराबबंदी पे एक पक्का नोट बना लीजिएगा आप लोग, शराबबंदी पे इंपॉर्टेंट नोट बनाइएगा। शराबबंदी पे लेकर के चर्चा क्यों हो रही है, तो उसका दो रीज़न है। एक रीज़न तो यह है कि हमारे देश के जो वर्तमान के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, जस्टिस एन वी रमन्ना, तो जस्टिस रमन्ना ने अमरावती में एक भाषण के दौरान ये कहा कि बिहार की जो शराबबंदी है और दूरदर्शी सोच का प्रतीक है। तो एक तो ये कारण है, उस पर भी हम लोग डिस्कस करेंगे कि जस्टिस एन वी रमन्ना का ये स्टेटमेंट क्यों आया। दूसरा रीजन ये है कि बिहार सरकार 40 केस को लेकर के सुप्रीम कोर्ट गई। इन 40 केस में पटना हाईकोर्ट ने बेल दे दिया था और ये चालीसों केस संबंधित था कहीं ना कहीं शराबबंदी से लेकर के। तो शराबबंदी में पटना हाईकोर्ट के द्वारा बेल दिया गया और इस बेल के अगेंस्ट में बिहार सरकार की गई सुप्रीम कोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में बिहार सरकार को फटकार लगाते हुए पूछा कि क्या आप चाहते हैं कि हम शराबबंदी कानून में इनको बेल ना दें? तो बिहार सरकार के वकील ने कहा कि हाँ, हम तो यही चाहते हैं और इसी कारण हमने आपके यहाँ याचिका दायर किया। तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि क्या हत्या का जुर्म जो है हीनियस क्राइम नहीं है? तो बोला बिल्कुल है। जब हत्या के जुर्म में बेल मिल जाता है तो शराबबंदी के कानून में हम क्यों नहीं बेल दें? क्या शराबबंदी के कानून में हम इसलिए बेल ना दें क्योंकि आपने एक टाइट कानून बनाया है? तो इसका कई सारा पर्सपेक्टिव है। जस्टिस एन वी रमन्ना के डिसीजन को कई सारे पर्सपेक्टिव में देखा जा सकता है। सबसे पहले उसी के डिसीजन को मैं डिकोड करता हूँ और इसको आप लोग एग्जाम में भी लिख सकते हैं। मेंस में ऐसा नहीं कि इसको नहीं लिख सकते हैं। मेंस में आप जस्टिस एन वी रमन्ना को कोट करते हुए लिख सकते हैं, अपना स्टेटमेंट में आप कोट नहीं कर सकते हैं कि बिहार में सरकार का जो है निर्णय गलत निर्णय है, आप खुद नहीं बोल कर लिख सकते हैं। हाँ, आप ये बोल सकते हैं कि बिहार के तत्कालीन सॉरी भारत के तत्कालिक chief justice of India N V Ramana के द्वारा ये कहा गया है कि बिहार सरकार के द्वारा निर्णय जो लिया गया ये एक अदूरदर्शी निर्णय था और उसका कुछ रीजन आप दे सकते हैं। जब भी आप कोट करें उसको कुछ रीजन दें। तो अब मैं इसको डिकोड करता हूं कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों कहा। बिहार मद्य निषेध कानून 2016 में लागू हुआ है और उसके कारण पटना में हाईकोर्ट में जमानत के आवेदन भरा हुआ है। इस वजह से सामान्य जमानत की अर्जी को निपटाने में एक वर्ष का समय लग जाता है। चूँकि मैक्सिमम जो है जमानत अर्जी आया वो शराबबंदी कानून को लेकर आया है, तो ऐसे कंडीशन में जो सामान्य अर्जी है उसको निपटाने में एक वर्ष का समय लग जाता है। ये कहना है जस्टिस एन वी रमन्ना का। अब देखिए इसके पीछे कुछ कारण देखते हैं। पहला कारण आपको दिखेगा कि बिहार में शराबबंदी कानून 2016 में आया और इस शराबबंदी कानून में लगभग पाँच लाख लोग, एग्जैक्ट फिगर है I think four lakh eighty seven thousand लोग, लेकिन लगभग पाँच लाख लोग आप इसको लिख सकते हैं, लगभग पाँच लाख लोग गिरफ्तार हुए। अब सोच के देखिए, एक ही कानून में के तहत लगभग पाँच लाख लोग गिरफ्तार होते हैं। लगभग पाँच लाख लोग अगर गिरफ्तार होते हैं, क्या बिहार सरकार को ये पता नहीं था कि अगर आप कानून ला रहे हैं तो इस कानून को लाने से जो है इतने लोग गिरफ्तार हो सकते हैं? तो बिहार सरकार को पहले से क्या करनी चाहिए कि जेल की व्यवस्था करनी चाहिए। एक तो हमारे यहाँ जो जेल है वो पहले से फुल है, और ना सिर्फ फुल है बल्कि डबल चल रहा है। जितना जेल का स्ट्रेंथ है लगभग उसके दुगुना कैदी जो है ऑलरेडी जेल में पहले से मौजूद है। और शराबबंदी कानून लागू होने से जेल में कैदियों की संख्या काफ़ी बढ़ गई है। तो आपको जेल इंफ्रास्ट्रक्चर पहले बनाना चाहिए था, जेल नए नए जेल का निर्माण करना चाहिए था, ये काम ने आपने नहीं किया, तो इसलिए इनको अदूरदर्शी सोच कहा गया है। दूसरा है कि एक ओके, तो 5 लाख लोग अरेस्ट हुए हैं, उसके लिए हमारे पास पर्याप्त जेल नहीं है, इसलिए इस निर्णय को अदूरदर्शी, अदूरदर्शी निर्णय कहा गया। दूसरा रीजन ये है कि पटना में हाईकोर्ट में अगर आप देखेंगे जस्टिस की संख्या सिर्फ तिरे-, तिरपन जस्टिस की संख्या, सिर्फ मैं नहीं कहूँगा लेकिन तिरपन जस्टिस की संख्या अच्छी खासी संख्या है, इसमें कम संख्या आप नहीं कर सकते हैं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में अगर आप जाएंगे तो सुप्रीम कोर्ट में टोटल जस्टिस की संख्या 34 है और पटना हाई कोर्ट में 53 है, तो तिरपन जज की स्ट्रेंथ है पटना हाई कोर्ट का। लेकिन सवाल ये होता है कि कितने हाई कोर्ट में वर्तमान में जज है, तो सिर्फ 25 जज हैं वर्तमान में। जनवरी 2021 में जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पटना हाई कोर्ट में सिर्फ 25 जज हैं, तिरपन की संख्या सिर्फ 25 है, यानी आधे से भी अधिक कम है पटना हाई कोर्ट में जो व-, जो वर्तमान में वहाँ पे जज हैं। और उस 25 जज में 14 से 15 जज जो है शराबबंदी पे निर्णय ले रहा है। तो ऐसे कंडीशन में जो बलात्कार पे होगा, ऐसे कंडीशन में जो हत्या का केस होगा या क्रिमिनल ऑफेंस का कोई अन्य केस होगा, तो उस पर निर्णय कौन लेगा? तो ये प्रश्न सर्वोच्च न्यायालय के पास रहा था। अगर आप शराबबंदी कानून लाते तो सबसे पहले आपको जेल स्ट्रेंथ इंप्रूव करना चाहिए था, उसके बाद शराबबंदी कानून लाते तो आपको लिए पुलिस के लिए अलग से व्यवस्था करनी चाहिए। बिहार में जो पुलिस की संख्या है वो राष्ट्रीय स्तर से कम है और राष्ट्र में जो पुलिस की संख्या है वो विदेश के स्तर से कम है। तो ऐसे कंडीशन में पुलिस की स्ट्रेंथ की आपको नियुक्ति अधिक करना चाहिए था, या स्पेशल पुलिस बनाते जो सिर्फ शराबबंदी कानून को इम्प्लीमेंट करती। स्पेशल कोर्ट का आपको प्रोविज़न करना चाहिए, स्पेशल न्यायाधीश का आपको प्रोविज़न करना चाहिए था। तो इसलिए अदूरदर्शी सोच बताया, क्योंकि बिना कुछ आप आगे के स्टेप को देखे हुए सिर्फ पॉपुलैरिटी सोच के तहत आपने इसे इम्प्लीमेंट कर दिया। अगर आपको इम्प्लीमेंट करना चाहिए तो ये सारे के सारे चीज़ को भी आप इम्प्लीमेंट करते हैं। तो ये निर्णय, ये कोटेशन है और इसी कोटेशन को, ये जो एग्जैक्टली कोटेशन है वो है जस्टिस एन वी रमना का, और उसका बैकग्राउंड बेसिकली ये सारा का सारा चीज़ है। ऐसा नहीं कि जस्टिस एन वी रमना बिहार सरकार को क्रिटिसाइज करने के लिए ऐसा कह दिया, ऐसा नहीं है। देश के सर्वोच्च पद में वो बैठे हुए हैं, तो उनके जो भी कोटेशन होता है उसके बैकग्राउंड में कुछ चीज़ें चलती है और उसी चीज़ को हमें डिकोड करने की आवश्यकता होती है। चलिए शराबबंदी पे थोड़ा सा और डिस्कस मैं कर देता हूँ, बाकी आप लोग शराबबंदी पे स्पेशल नोट बनाइएगा। शराबबंदी भारतीय संविधान के आर्टिकल 47, भारत के संविधान का जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है, इसका तीन पार्ट, एक तो पार्ट है गांधीवादी, दूसरा है उदारवादी। गांधीवादी कुछ प्रावधान इसमें है, ठीक है, कुछ उदारवादी प्रावधान है और कुछ समाजवादी प्रावधान है। तीनों ही प्रावधान राज्य के नीति निर्देशक में है। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व के आर्टिकल 47 में जो है मादक पेयों व हानिकारक नशीली पदार्थों के प्रतिषेध को लेकर के चर्चा किया गया। ये बेसिकली गांधीवादी दृष्टिकोण है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व का गांधीवादी दृष्टिकोण है यह।
भारत में गुजरात, बिहार, मिजोरम, नागालैंड में पूर्ण रूप से शराबबंदी है। अब शराबबंदी को लेकर के कुछ पॉजिटिव पॉइंट भी हैं। शराबबंदी को लेकर के अगर शराबबंदी बिहार में आई है तो उससे हम देख रहे हैं कि अपराध की समस्या कम हुई है। अब अपराध की समस्या कम हुई है ये तो मैं इसे बोल रहा हूँ, लेकिन आपको एनसीआरबी के डाटा से जाकर के देख लेना है कि 2015 तक बिहार में कितना अपराध की घटना होती थी और 2020 या 21 में बिहार में कितना अपराध की घटना हुई है, ये एनसीआरबी के डाटा में आपको मिल जाएगा और वहाँ से जाकर के आप लोग नोट कर लीजिएगा। साथ ही साथ जीवन प्रत्याशा बढ़ा है, तो जीवन प्रत्याशा मतलब लोग जो है जो शराब पे पैसा खर्च करते थे अपने हेल्थ पे वर्तमान में खर्च कर रहे हैं, हेल्थ उनकी इंप्रूव हो रही है, तो ऐसे कंडीशन में उसकी जो एज थी, एवरेज एज थी, वो बढ़ रही है। कितना बढ़ी है ये भी डाटा आप लोग देख लीजिएगा, या पेपर में नेक्स्ट टाइम आएगा तो उसको कोट कर लीजिएगा। तो ये कुछ पॉजिटिव पॉइंट है, दो ही पॉजिटिव पॉइंट है, लेकिन बहुत सारे पॉजिटिव पॉइंट हो सकता है, इसको आप लोग देखिएगा या पेपर में जैसे जैसे न्यूज़ आएगा तो उसको आप देखते जाइएगा। नेगेटिव में एक पॉइंट ये भी मुझे लग रहा है, चूँकि पर्यटन के बारे में मुझे डिस्कस किया था मैंने ऊपर, तो पर्यटन क्षेत्र पे इसका बुरा प्रभाव पड़ा है। अगर जो पर्यटक कहीं जाते हैं नॉर्मली घूमने के लिए तो वो एंजॉय करने के लिए जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में उसको शराब चाहिए। लेकिन अगर शराबबंदी आप कर दिए तो पर्यटक आपके यहाँ क्यों घूमने के लिए आएगा? तो निश्चित तौर पे पर्यटन सेक्टर पे काफ़ी बुरा असर प्रभाव है पड़ा है। होटल के कंडीशन बिहार में ख़राब हो रहा है और कई अन्य रीजन है, कई अन्य पर्सपेक्टिव इसको जोड़ सकते हैं। तो बेसिकली शराबबंदी को लेकर के आपके पास एक कॉन्क्रीट नोट होनी चाहिए। बिहार का सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन में एक है शराबबंदी। और कल बेसिकली नालंदा में क्या हुआ कि आठ लोगों की जान चली गई है शराबबंदी को लेकर के, या शराब पीने से चली गई है। शराब लगभग दुगने रेट पे मिलता है अभी, राइट। तो ऐसे कंडीशन, और वो भी जहरीला शराब होता है। आरएस का बोतल पीने से एक यहाँ पे दरोगा की मृत्यु हो गई थी बिहार में कुछ दिन पहले। तो नकली शराब मिलता है, इसलिए शराब आप लोग प्लीज़ ना पिएं। बिहार में वैसे भी अगर आपको शराब मिलता भी कहीं अवेलेबल भी होता है तो नकली अवेलेबल होता है, इसलिए शराब नहीं पीना चाहिए। और वैसे भी शराब शरीर के लिए हानिकारक है, वैसे भी नहीं पीना चाहिए। अगेन पटना नगर निगम का चुनाव होने वाला, तो नगर निगम का जो चुनाव होने वाला बेसिकली, तो उस पर आपकी नज़र क्या होनी चाहिए कि एक तो हमारे यहाँ नगर पालिका कुछ दिन पहले चुनाव हुआ था, पंचायती राज का चुनाव हुआ था, यानी मुखिया वगैरह का चुनाव हुआ था। तो हमारे यहाँ जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन है और चौहत्तरवां संविधान संशोधन, तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा स्थानीय ग्रामीण चुनाव होते हैं, जिसमें मुखिया का चुनाव होता है, वार्ड कमिश्नर का चुनाव होता है। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा जो हमारी जो है वो नगर पालिका का चुनाव होता है। तो दोनों के बारे में आप एक स्पेशल नोट बना लीजिएगा। Prelims में भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि Prelims छियासठवीं Prelims में एक क्वेश्चन पूछा गया था 66 में कि विधानसभा, बिहार विधानसभा के जस्ट बाद एग्जाम हुआ था, तो क्वेश्चन पूछा गया कि बिहार विधानसभा के डेट का अनाउंसमेंट कब हुआ था। तो हो सकता है आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि बिहार में चूंकि पंचायती राज इलेक्शन हुए हैं, तो पंचायती राज इलेक्शन के डेट का निर्धारण या डेट की सूचना कब दिया गया चुनाव आयोग के द्वारा, बिहार चुनाव आयोग के द्वारा। इसी तरह से ये जो नगर निगम का चुनाव होने वाला है, तो इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसकी डेट की सूचना कब दिया गया। तो ये सभी क्वेश्चन Prelims में पूछे जाते हैं। तो मेरे अनुसार इतना ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था। अच्छा, एक क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है, ऑपरेशन खुरकी। जैसे कि कल सेना दिवस था और कल सेना दिवस था, बिहार रेजिमेंट के ही एक जनरल थे, जनरल राजपाल पुनिया, और उनकी बेटी है दामिनी पुनिया। इन दोनों ने मिलकर के ऑपरेशन खुरकी नाम से एक किताब लिखा। बेसिकली अफ्रीका में ये ऑपरेशन हुआ था और उसको लीड किए थे बिहार के ही एक जनरल है राजपाल पुनिया। तो ऑपरेशन खुरकी के बारे में याद रखिएगा, ये Prelims में क्वेश्चन निश्चित तौर पे पूछा जा सकता है कि ऑपरेशन खुरकी जो बुक है, बेसिकली एक किताब है, इस किताब को किसने लिखा है, तो राजपाल पुनिया और दामिनी पुनिया ने इसे लिखा है। बेसिकली इतना ही इंपॉर्टेंट था जो बिहार एडिशन से पढ़ना चाहिए था। इसके अलावा आप लोग जैसे ये एडिटोरियल वगैरह है तो वो नेशनल एडिशन से आप लोग पढ़ सकते हैं। तो इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो बिहार से संबंधित है, जो BPSC के लिए आप लोग नोट कर सकते हैं, BPSC के लिए आप लोग लिख सकते हैं और BPSC के लिए इस तरह से डाटा आप लोग कलेक्ट कर सकते हैं। डाटा कलेक्शन एक दिन का काम नहीं है, डाटा कलेक्शन लगातार आपको लगना पड़ेगा। डेली कुछ ना कुछ चीज़ें मिल जाएगी, डेली छोटी छोटी चीज़ें मिल जाएगी और धीरे धीरे छोटी छोटी चीज़ें मिलते मिलते आपके पास एक अच्छा डाटा कलेक्शन हो जाएगा, एक अच्छा कोटेशन का कलेक्शन हो जाएगा और वो मेंस में आपकी आंसर राइटिंग इंप्रूवमेंट करवा देंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद, thank you so much. और जो भी लोग BPSC की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ निश्चित तौर पर इसे शेयर कर दें। Thank you so much.